रेल पथ अनुरक्षण हेतु IRPWM एक मार्ग निर्देशिका है। इसके अध्ययन के बगैर रेल पथ का अनुरक्षण के प्रति विचार करना वैसा ही है जैसे किसी फौजी को बगैर हथियार के जंग लड़ने भेज देना। IRPWM का स्थान किसी रेलवे पीवे इंजीनियर के जीवन में ठीक वैसा ही है जैसे गीता का हिंदुओं के जीवन में, कुरान का मुस्लिम के जीवन में, गुरु ग्रंथ साहिब का सिखों के जीवन में या बाइबल का ईसाइयों के जीवन में। IRPWM के इस वीडियो क्लासरूम में आज का विषय है सहायक मंडल इंजीनियर की ड्यूटी एवं उत्तरदायित्व। इसके साथ ही इसमें हम जानने का प्रयास करेंगे कि रेलवे के स्ट्रक्चरल ऑर्गेनाइजेशन सिस्टम के बारे में। नमस्कार दोस्तों, मैं हूँ इंजीनियर त्रिवेंद्र कुमार। आइए शुरू करते हैं आज की क्लास। सर्वप्रथम जानते हैं कि सहायक मंडल इंजीनियर रेल प्रशासनिक व्यवस्था में किस स्तर पर अपनी स्थिति को रखता है। रेल मंत्रालय के सर्वे सर्वा रेल मंत्री होते हैं और उनके सहायतार्थ दो रेल राज्य मंत्री होते हैं। रेल के संपूर्ण कार्यों पर नियंत्रण करने हेतु रेलवे बोर्ड की स्थापना की गई। वर्तमान में इसके प्रमुख चेयरमैन एवं सीईओ रेलवे बोर्ड कहलाते हैं। चेयरमैन एवं सीईओ रेलवे बोर्ड की सहायतार्थ चार मेंबर की व्यवस्था की गई है, जिनके नाम है मेंबर ट्रैक्शन एवं rolling stock, member infrastructure, member operation एवं बिजनेस डेवलपमेंट और मेंबर फाइनेंस। इन चार सदस्यों के अलावा चेयरमैन एवं सीईओ रेलवे बोर्ड के सहायतार्थ चार डायरेक्टर जनरल और एक सेक्रेटरी रेलवे बोर्ड भी होते हैं। इंजीनियरिंग के नज़रिए से अगर हम देखें तो इंजीनियरिंग का जो रेलवे बोर्ड में सदस्य हैं वो हैं member infrastructure. Office order number 64 2020 के अनुसार रेलवे बोर्ड का स्ट्रक्चरल ऑर्गेनाइजेशन को चेंज किया गया और उसी आधार पर वर्तमान में पाँच सदस्यों की एक टीम बनाई गई, जिसके प्रमुख चेयरमैन रेलवे बोर्ड एवं चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर होते हैं, जैसा कि पूर्व में वर्णन किया जा चुका है। अब देखते हैं कि बोर्ड ने जो डिस्ट्रीब्यूशन किया है कि इनमें चेयरमैन रेलवे बोर्ड एवं सीईओ सीआर या सीआरबी जिसे कह सकते हैं।
इनके कार्य प्रणाली में इनका योगदान या इन्हें किन किन दायित्वों को वहन करने के लिए दिया गया है। जैसे चेयरमैन railway बोर्ड के पास HR, human resource, safety, security, health, planning, infrastructure, vigilance, efficiency एवं research, public relations, heritage, secretaries branches, transformation cell और कॉरपोरेट कोऑर्डिनेशन का दायित्व दिया गया है। ठीक इसी तरह मेंबर इंफ्रास्ट्रक्चर के पास works, civil engineering, bridge, signal एवं टेलीकॉम, लैंड एवं अमेनिटीज, स्टेशन डेवलपमेंट और railway इलेक्ट्रिफिकेशन का कार्य है। मेंबर ट्रैक्शन एवं रोलिंग स्टॉक के पास production unit, mechanical workshop, coaches, locomotive, train sets, environment and housekeeping, electrical maintenance of coaching stock, traction distribution, power supply, renewable energy और मटेरियल मैनेजमेंट जैसे विषय दिए गए हैं। मेंबर ऑपरेशन एवं बिजनेस डेवलपमेंट के पास ट्रैफिक ट्रांसपोर्टेशन, कोचिंग, टूरिज्म एवं catering, commercial, non fare revenue, marketing and business development एवं आईटी जैसे विषय हैं। मेंबर फाइनेंस के पास account, finance, budget, revenue, statistics and economics and economic units जैसे विषय दिए गए हैं। आपके सामने organisational structure of railway board का एक ब्रॉड व्यू दिया गया है, जिसमें मिनिस्टर ऑफ railway के नीचे minister of state of railways और इनके नीचे चेयरमैन railway बोर्ड एवं चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर, साथ ही साथ चार सदस्य। चेयरमैन railway बोर्ड को डायरेक्ट रिपोर्टिंग करने वाले secretary railway board, DG RPF, PD vigilance, AM planning, PD infra, DG safety, DG safety को असिस्ट करने के लिए PED safety, DG HR, DG HR को सपोर्ट करने के लिए AM staff, PED training एवं MPP, legal adviser, DG RHS उनकी सहायता के लिए पीडी हेल्थ और इसी प्रकार अन्य सदस्यों की सहायतार्थ कई असिस्टेंट मेंबर या एडिशनल मेंबर की व्यवस्था की गई है।
भारतीय railway काफ़ी विशाल है और इसे सिर्फ़ एक railway बोर्ड का संगठन बना करके इसे सुचारू रूप से नहीं चलाया जा सकता। तो विभिन्न लोकेलिटी के हिसाब से अलग अलग क्षेत्रों में अलग अलग कार्य प्रणाली हो सकती है, ऐसा विचार करते हुए कई जोनल railway production unit और कुछ अदर यूनिट, साथ ही कुछ ऑटोनॉमस बॉडी और अथॉरिटीज का भी निर्माण किया गया है। वर्तमान में ओपन लाइन हेतु जोनल railway कुल सत्रह हैं, जिनमें है central railway, eastern railway, east central, east coast, northern railway, north central, north eastern, north east frontier, north western, southern, south central, south eastern, south east central, south western western west central railway और मेट्रो railway. मेट्रो railway को भी जोनल railway का दर्जा प्राप्त है और इन सभी के सबसे बड़े अधिकारी जनरल मैनेजर कहलाते हैं। इसके अलावा भी छह प्रोडक्शन यूनिट्स हैं जिनके भी हेड को जनरल मैनेजर कहा जाता है, जिनमें है Chittaranjan locomotive works Chittaranjan, Banaras locomotive works Varanasi, integral coach factory Perambur, rail coach factory Kapurthala, rail wheel factory Yelahanka, modern coach factory Raebareli. साथ ही साथ दो अन्य प्रोडक्शन यूनिट हैं जिसके प्रमुख को चीफ एडमिनिस्ट्रेटिव ऑफिसर railway कहा जाता है। वे हैं diesel loco modernisation works Patiala, rail wheel plant Bela. कुछ अन्य यूनिट हैं जिनके भी प्रमुख को जनरल मैनेजर कहा जाता है, जैसे कि central organisation for railway electrification Allahabad, NF railway construction Guwahati. अन्य यूनिट में जिनके प्रमुख सीएओ railway कहलाते हैं, वे हैं central organisation for modernisation of workshop, जिसे शॉर्ट में कॉफमो कहा जाता है। दो अन्य संस्थाएँ हैं जिनके प्रमुख को डायरेक्टर जनरल की उपाधि दी गई है, जिनमें है बड़ौदा में स्थापित NIRE national academy of Indian railways और दूसरा RDSO DG and ex officio GM RDSO Lucknow. इनके अलावा अन्य कई ऑटोनॉमस बॉडी और अथॉरिटीज हैं, जिनके नाम हैं BCL, BSCL, BWEL, CONCOR, DFCCIL, IRCON, IRCTC, IRFC, KMRCL, KRCL, MRVC, RCIL, RITES, RVNL, CRIS एवं आरएलडीए।
जोनल railway पर ऑर्गेनाइजेशन चार्ट आपको स्क्रीन पर दिखाई दे रहा है, जिसमें आप देख पा रहे होंगे जनरल मैनेजर की सहायतार्थ एक सेक्रेटरी डब्ल्यू होते हैं। ये वेस्टर्न railway का ऑर्गेनाइजेशन चार्ट है। जनरल मैनेजर के सहायतार्थ जनरल एडमिनिस्ट्रेशन में एजीएम भी होते हैं और उनके अधीन डीजीएम जनरल, सीपीआरओ होते हैं। इंजीनियरिंग पॉइंट्स ऑफ़ व्यू से देखें तो इंजीनियरिंग में जनरल मैनेजर के नीचे एक जोन में इंजीनियरिंग का जो सबसे प्रमुख ऑफिसर होता है, वो होता है इंजीनियरिंग का principal chief engineer. General manager के अधीन ही सभी डिविजन्स के डीआरएम होते हैं, जैसे कि वेस्टर्न railway के जीएम के पास कुल छह डिवीज़न हैं, जिनके नाम हैं क्रमशः DRM BCT, DRM BRC, DRM EDI, DRM Ratlam, DRM Rajkot and DRM Bhavnagar. Zonal railway स्तर पर इंजीनियरिंग डिपार्टमेंट ओपन लाइन का ऑर्गेनाइजेशन चार्ट आपके सामने है। जैसा कि पूर्व में बताया जा चुका है कि इंजीनियरिंग डिपार्टमेंट के जोनल railway पर प्रमुख प्रिंसिपल चीफ इंजीनियर कहलाते हैं और प्रिंसिपल चीफ इंजीनियर के सहायतार्थ हेतु कई चीफ इंजीनियर होते हैं, जिनमें प्रमुख हैं ट्रैक की देखभाल करने के लिए चीफ TRAC ENGINEER, ब्रिज से संबंधित chief bridge engineer, track machine से संबंधित चीफ इंजीनियर टीएमसी, पीसी की डायरेक्ट सपोर्ट के लिए secretary to PC and PS to PC होते हैं। इसके अलावा अन्य कई चीफ इंजीनियर होते हैं जो कि स्क्रीन पर आप देख रहे होंगे। इन चीफ इंजीनियर के सहायतार्थ कई डिप्टी चीफ इंजीनियर होते हैं और उन डिप्टी चीफ इंजीनियर के सहायतार्थ एएन और एक्सीएन होते हैं। अब हम मंडल स्तर पर इंजीनियरिंग के जो हायरार्की है, ऑर्गेनाइजेशनल स्ट्रक्चर है, उसे देखते हैं। मंडल स्तर पर इंजीनियरिंग का जो प्रमुख होता है उसका नाम सीनियर डीएन कोऑर्डिनेशन होता है और सीनियर डीएन कोऑर्डिनेशन के सहायतार्थ हेतु मंडल को कुछ सेक्शन अवार्ड दिया जाता है, जिनके प्रमुखों को डीएन या सीनियर डीएन कहा जाता है। सीनियर डीएन के सहायता हेतु मंडल स्तर पर मंडल के अधीन एएन जनरल, एएन टीएमसी और एएन ट्रैक जैसे सहायक इंजीनियर का भी प्रावधान किया गया है। फील्ड स्तर पर देखा जाए तो सीनियर डीएन या डीएन के अधीन।
ईडीएन एक से ज़्यादा हो सकते हैं या दो से ज़्यादा हो सकते हैं, जितना बड़ा सेक्शन उनको दिया गया है या उनके वर्कलोड के आधार पर उनके जुडिक्शन को बढ़ाया गया हो। अर्थात एक मंडल में सबसे प्रथम पायदान पर जो ऑफिसर लेवल का अधिकारी होता है, उसका नाम असिस्टेंट मंडल इंजीनियर कहलाता है। इसके नीचे किसी भी और अधिकारी का कोई स्थान नहीं है। अर्थात अगर हम railway बोर्ड से हायरार्की को अगर देखते जाएँ और इंजीनियरिंग के पॉइंट ऑफ़ व्यू से देखें कि railway बोर्ड में मेंबर इंफ्रा जोनल स्तर पर अगर देखा जाए तो प्रिंसिपल चीफ इंजीनियर और मंडल स्तर पर अगर देखा जाए तो सीनियर डीएन कोऑर्डिनेशन इंजीनियरिंग के प्रमुख कहलाते हैं। सीनियर डीएन के नीचे सीनियर डीएन या डीएन सेक्शनल होते हैं और उनके नीचे सहायक मंडल इंजीनियर होते हैं। क्योंकि मंडल का कार्य क्षेत्र काफ़ी बड़ा होता है तो मंडल के कार्य क्षेत्रों को सुचारू रूप से चलाने के लिए मंडल के क्षेत्रों को कई टुकड़ों में विभाजित कर दिया जाता है, जिनमें सबसे छोटा टुकड़ा जो ऑफिसर लेवल पर नियंत्रण होता है, उसे सब डिवीज़न कहा जाता है और सहायक मंडल इंजीनियर उस सब डिवीज़न के इंचार्ज कहलाते हैं।
सहायक मंडल स्तर पर रेल पथ अनुरक्षण का जो सबसे बड़ा अधिकारी होता है, वह होता है सहायक मंडल इंजीनियर। सहायक मंडल इंजीनियर के कार्यों में सुचारू रूप से सहायता देने हेतु उनके कार्य क्षेत्र को इंचार्ज एसएससी पीवे और इंचार्ज एसएससी वर्क्स के अंतर्गत में बंटवारा किया जाता है। इंचार्ज एसएससी पीवे का कार्य रेल पथ का संरक्षण करना है और इसके अलावा बाकी एसएससी वर्क्स के कार्य क्षेत्र में आता है, जैसे बिल्डिंग, स्टेशन, इन सब चीज़ों का देखभाल करना इंचार्ज एसएससी वर्क्स के द्वारा किया जाता है। इनकी सहायता के लिए जेई अथवा एसएससी सेक्शनल का प्रावधान किया जाता है। इंचार्ज एसएससी पीबी या इंचार्ज एसएससी वर्क्स के क्षेत्राधिकार को फिर छोटे छोटे क्षेत्राधिकार में बांटा जाता है और उन छोटे छोटे क्षेत्राधिकारों के इंचार्ज जेई अथवा एसएससी पीबी सेक्शनल होते हैं और उनके अतिरिक्त भी कुछ और जेई अथवा एसएससी पीबी होते हैं जो कि इंचार्ज एसएससी पीबी के सहायतार्थ दिए जाते हैं, जिनका मुख्य काम अन्य जेई अथवा एसएससी पीबी के छुट्टियों को ऑर्गेनाइज करना, साथ ही साथ कुछ विशेष काम का अनुरक्षण करने हेतु जो कि सेक्शनल पीडब्ल्यूआई के सेक्शनल एसएससी पीवे अथवा जेई पीवे के द्वारा न किया जा रहा हो, उनके लिए जेई अथवा एसएससी पीवे एलआर की नियुक्ति की जाती है, अर्थात उन्हें उस कार्य पर लगाया जाता है। सिमिलरली इसी प्रकार अन्य एसएससी पीवे के जेई अथवा एसएससी यही कार्य करते हैं और एसएससी पीवे वर्क्स के अंतर्गत में काम करने वाले जेई अथवा एसएससी वर्क सेक्शनल अपने सेक्शन के काम को देखते हैं और जेई अथवा एसएससी पीवे वर्क्स एलआर अतिरिक्त कार्यों को देखते हैं और जेई अथवा एसएससी पीवे वर्क्स की छुट्टियों की छुट्टियों पर रहने की स्थिति में उनके कार्य का सुचारू रूप से देखभाल किया जाता है। जिस प्रकार एईएन के कार्य को सुचारू रूप से करने के लिए इंचार्ज एसएससी पीवे सेक्शन होते हैं, उसी प्रकार जेई अथवा एसएससी पीवे सेक्शनल के कामकाज को देखने के लिए उनके क्षेत्राधिकार को छोटे छोटे टुकड़ों में विभाजित किया जाता है और इन हर छोटे छोटे टुकड़ों को गैंग्स कही जाती है, जिन्हें गैंग नंबर एक, गैंग नंबर दो, गैंग नंबर तीन या इसी प्रकार के अन्य नोमेनक्लेचर द्वारा निर्धारित किया जाता है। प्रत्येक गैंग में प्रत्येक गैंग में कम से कम एक मेट, एक कीमैन और गैंगमैन की व्यवस्था की जाती है। हर एक गैंग के पास मेट, गैंगमैन और कीमैन होता है और इनका मुख्य काम उस गैंग की अनुरक्षण में सहायता देना होता है। मेट उस गैंग का इंचार्ज होता है और कीमैन प्रतिदिन उस गैंग की सुरक्षा हेतु पेट्रोलिंग करने के लिए एक मुख्य जिम्मेदार व्यक्ति होता है। आते हैं आज के मुख्य विषय असिस्टेंट डिविजनल इंजीनियर की ड्यूटीज के संबंध में। असिस्टेंट डिविजनल इंजीनियर की ड्यूटी को अगर सामान्य तौर पर देखा जाए तो वह अपने सब डिवीजन का इंचार्ज होता है और साथ ही साथ उनके कामों को हम मुख्यतः तीन भाग में वर्गीकृत कर सकते हैं। पहला भाग है कि सब डिवीजन के अंतर्गत चाहे वो वे के वर्क्स हो, काम हो या वर्क्स से रिलेटेड काम हो या ब्रिज से रिलेटेड काम हो, उन सभी कामों का इंस्पेक्शन करना, उनका अनुरक्षण करना और उन्हें सेफ्टी के साथ मेंटेन करना, ये सहायक मंडल इंजीनियर की जिम्मेदारी होती है। इनका दूसरा काम होता है कि उनके सब डिवीजन के अंतर्गत में चाहे वो कोई भी नए काम चल रहे हों तो उनकी एक्यूरेसी, क्वालिटी और प्रोग्रेस पर ध्यान रखना, ये भी सहायक मंडल इंजीनियर के दायित्व के अंतर्गत में आता है। तीसरा मुख्य काम है कि सब डिवीजन के अंतर्गत में जिन भी कामों के लिए जो बजट अलॉटमेंट दिया गया है, उन बजट अलॉटमेंट के अनुसार जो खर्चे हैं उस खर्चों पर पूरा नियंत्रण होना चाहिए। बिल्कुल सही तरीके से और सही मात्रा में उस खर्च को किया जा रहा है या नहीं किया जा रहा है, इस बात का ध्यान रखना सहायक मंडल इंजीनियर का दायित्व होता है। अपने दायित्वों को पूरा करने के लिए सहायक मंडल इंजीनियर को कुछ रूल्स और रेगुलेशन की जानकारी आवश्यक है।
बगैर रूल और रेगुलेशन के सहायक मंडल इंजीनियर अपने दायित्वों को पूरा नहीं कर सकता और इन रूल और रेगुलेशन की जानकारी के लिए, जानकारी के लिए उन्हें कई प्रकार के कोड और मैनुअल में दी गई जानकारियों को जानना आवश्यक होता है। तो वे कौन से कोड और मैनुअल में दी गई जानकारियाँ हैं जिन्हें कि एक सहायक मंडल इंजीनियर को जानना आवश्यक होता है, तो उन्हें एक एक करके देखते हैं। जैसे पहला है इंडियन railway एक्ट 1989, दूसरा G and S R open line, I R S O D सोलह सौ छिहत्तर millimetre broad gauge, Indian railway P way manual, track manual part one and part two, flash butt weld manual, AT weld manual, glued joint manual, manual for reconditioning, USFD manual, Indian railway track machine manual, Indian railway small track machine manual, Indian railway bridge manual, Indian railway works manual, engineering code एवं अन्य डिपार्टमेंट के संबंधित कोड और मैनुअल। इनके अलावा इन सबसे संबंधित जो भी लेटेस्ट करेक्शन स्लिप आते हैं या इन विषयों से संबंधित जो इंस्ट्रक्शन जारी किए जाते हैं और सर्कुलर जारी किए जाते हैं, उन्हें भी समय समय पर हमें ध्यान रखना होता है या एक सहायक मंडल इंजीनियर को इस संबंध में जानकारी होनी चाहिए। ADEN को टीएमएस के संबंध में भी जानकारी होनी चाहिए, क्योंकि अब सभी ट्रैक संबंधित सभी कार्यों का अनुरक्षण की जो डॉक्यूमेंटेशन है वो टीएमएस के द्वारा की जा रही है। तो ADEN को टीएमएस के संबंध में या टीएमएस के विविध प्रकार के जो मॉड्यूल उसमें जारी किए गए हैं उस संबंध में उनके पास जानकारी होनी चाहिए। ADEN को इस बात के लिए इंश्योर होना चाहिए कि उसके अंडर का जो भी स्टाफ है वह सभी प्रकार के रूल और काम करने के नियमों से संबंधित जो विधियाँ हैं उसके बारे में जानकारी होना चाहिए। अर्थात ADEN के अंतर्गत जितने भी कार्यरत व्यक्ति हैं उनके ड्यूटीज जो उनके अनुसार से बांटे गए हैं उनके पोस्ट के हिसाब से उनकी उनसे संबंधित उनके पास जो जानकारी है रूल के संबंध में या काम के संबंध में, इस बात का समय समय पर जाँच करते रहना चाहिए। सहायक मंडल इंजीनियर की ड्यूटीज को रेल पथ नियमावली 103 में दर्शाया गया है। हम देखते हैं कि इन्हें किन किन विषयों के अंतर्गत में वर्गीकृत किया जा सकता है। पहला है inspection and maintenance of track, दूसरा ट्रैक मशीन्स, तीसरा plan and estimates, execution monitoring and bill preparation, measurement of ballast, inter departmental coordination, monitoring and scrutiny, USFD inspection frequency, inspection of office and stores, Accompanying higher official, track recording responsibilities, control over expenditure, training responsibilities, material under trial monitoring, dealing with the staff matter, action in emergency, preparedness for extreme weather, ongoing works inspection, pre-monsoon joint inspection and transfer of charge. तो कुल 20 टॉपिक के अंतर्गत में हम ADN की ड्यूटीज़ को डिफाइन कर सकते हैं, जैसा कि इंडियन railway पीवे मैनुअल में दिया गया है। तो आइए हम पहली ड्यूटी को डिफाइन करते हैं। पहली ड्यूटी है inspection and maintenance of track. Inspection and maintenance of track में जो एएन की पहली ज़िम्मेदारी है कि ट्रैक सेटिस्फैक्ट्री और सेफ़ कंडीशन में रहे। दूसरा, शेड्यूल के हिसाब से वो इंस्पेक्शन करें। तीसरा, जो भी इंस्पेक्शन किया है उसकी डिटेल्स को टीएमएस के सिस्टम के अंतर्गत में, जो कि ऑनलाइन मॉनिटरिंग सिस्टम है और अभी के समय में सारे भी जो डॉक्यूमेंटेशन है वो ट्रैक मैनेजमेंट सिस्टम के द्वारा ही किया जाता है, इसमें एंट्री करें। इसके साथ ही साथ जो इंस्ट्रक्शंस उन्होंने टीएमएस में डाले हैं या जो डिफिशियंसी उन्होंने डाली है, वो डिफेंस उन डिफिशियंसी को टाइमली कंप्लायंस किया जा रहा है अथवा नहीं, इस चीज का, इस चीज को भी इंश्योर करना उसकी ज़िम्मेदारी है और वो भी कंप्लायंस जो हो एक लिमिटेड और रीजनेबल टाइम के अंतर्गत में हो रहा है, इस बात को ध्यान रखना है। नेक्स्ट है communication with DN oblique senior DN. ये staff training and awareness, timely remedial action and annual certification. Communication with senior DN और डीएन। ADN को अपने ट्रैक रिलेटेड संबंधी जो भी जानकारियाँ हैं, जो भी कमियाँ हैं, जो उन्होंने इंस्पेक्शन के दौरान में पाई है, उनमें से कई कमियाँ ऐसी हो सकती है जो सहायक मंडल इंजीनियर के जो अधिकार क्षेत्र है, उसकी कैपेसिटी जो है, उस उसको मेंटेनेंस पावर दिए गए हैं, उससे भी वो बाहर चली जाए। तो ऐसी सभी चीजें जो कि उसके कैपेसिटी से बियॉन्ड है, उन सब चीजों की रिपोर्ट उन्हें ट्रैक की अपने डीएन या सीनियर डीएन को की जानी चाहिए। उन्हें इस बात को सुनिश्चित करना पड़ेगा कि उनके अंतर्गत में काम करने वाले सभी स्टाफ की टाइमली ट्रेनिंग हो रही है और जिस कामों के लिए उन्हें नियुक्त किया गया है। ADN उन सभी चीजों के लिए भी रेस्पॉन्सिबल होते हैं, जैसे लॉन्ग वेल्डेड रेल और कंटिन्यूअस बेल्टेड रेल यानी सी डब्ल्यू आर अगर वे अनसेटिस्फैक्टरी बिहेवियर कर रहे हैं तो उन बिहेवियर जो कि उनके जाँच के दौरान पाए पाए गए होंगे, जब भी ADEN अपने एल डब्ल्यू आर या सी डब्ल्यू आर का इंस्पेक्शन करते हैं तो उस दौरान उन्हें कई प्रकार की कमियाँ पाई जाती हैं। उन कमियों को रेमेडियल एक्शन यानी उनको कैसे ठीक किया जाए, इसकी भी ज़िम्मेदारी उनकी होती है और टाइमली इन्हें किया जाना चाहिए। इन सभी जाँच करने के उपरांत, खासतौर पर एल डब्ल्यू आर में जाँच करने के उपरांत, हर एक ADEN का यह कर्तव्य होता है कि वो एक वार्षिक एक सर्टिफिकेट जारी करे कि उनके सभी एल डब्ल्यू आर या सी डब्ल्यू आर सही ढंग से काम कर रहे हैं, यानी कि संतोषप्रद तरीके से काम कर रहे हैं। इस संबंध में उन्हें एक सर्टिफिकेट गर्मी के मौसम शुरुआत होने के पहले सामान्यतः फरवरी महीने में उन्हें एक सर्टिफिकेट जमा करना होता है और यह सर्टिफिकेट उन्हें अपने सेक्शन के इंचार्ज सीनियर या सीनियर डीएन जो कोई भी हों उन्हें प्रस्तुत करना होता है। अब आता है ट्रैक मशीन संबंधी जिम्मेदारियाँ। ट्रैक मशीन संबंधी जिम्मेदारियों में पहली होती है मॉनिटरिंग रिस्पॉन्सिबिलिटी, यानी कि ट्रैक मशीन के संबंध में जो भी काम दिए गए हैं उसकी उन ट्रैक मशीन के कार्यों के लिए रिस्पॉन्सिबिलिटी ADEN ट्रैक की होती है, जब भी ट्रैक मशीन उनके क्षेत्राधिकार में काम कर रहे हों। दूसरा है क्वालिटी एश्योरेंस। ट्रैक मशीन जब उनके सेक्शन में काम कर रहा होता है तो इस बात को उन्हें इंश्योर करना पड़ता है कि ट्रैक मशीन जो आउटपुट दे रहा है वो अप टू द स्टैंडर्ड है अथवा नहीं है। और तीसरा आउटपुट ओवरसाइट, कि मशीनें काम तो कर रही है पर क्या निर्धारित जो स्टैंडर्ड है आउटपुट का, क्या वो निर्धारित आउटपुट वो मशीनें ले पा रही है या नहीं ले पा रही है, अर्थात ट्रैक मशीनें उतना आउटपुट दे रही है कि नहीं दे रही है, इस संबंध में भी सहायक मंडल इंजीनियर को ध्यान रखना होता है। ट्रैक मशीन संबंधी अन्य जानकारियाँ हैं, जैसे ट्रैक मशीन संबंधी सहायक मंडल इंजीनियर को क्वालिटी आउटपुट एश्योरेंस होना चाहिए, नाइट वर्किंग अरेंजमेंट उनको करना चाहिए, उनके ब्रेक डाउन रिस्पॉन्सेज हैं ट्रैक मशीन इंस्पेक्शन के संबंध में। तो ट्रैक मशीन संबंधी जो एक मुख्य है कि अगर उन्हें क्वालिटी आउटपुट चाहिए तो एक सहायक मंडल इंजीनियर का यह दायित्व होगा कि वह ट्रैक मशीन डिप्लॉय करने के पहले जो भी प्री रिक्विजिट्स है, चाहे वो प्री ब्लॉक वर्किंग हो, ड्यूरिंग ब्लॉक वर्किंग हो या पोस्ट ब्लॉक एक्टिविटीज हो, उन सबको इंश्योर करना पड़ेगा ताकि क्वालिटी आउटपुट मिल सके। और जब कभी track machine night block working arrangement कर रहा हो, उस स्थिति में सामान्यतः रात्रि ब्लॉक नहीं करना चाहिए, लेकिन जब रात्रि ब्लॉक करना आवश्यक हो तो उस परिस्थिति में सफिशिएंट लाइटिंग की व्यवस्था अवश्य की जानी चाहिए। इसके साथ ही साथ उनका यह दायित्व होगा कि मशीनों में काम करने के लिए जो फ्यूल है, वो ऑयल जिनकी आवश्यकता पड़ेगी, उनका एडवांस में अरेंजमेंट किया गया हो। ब्रेकडाउन के रिस्पॉन्स के केस में ऐसा तो होगा कि नहीं, नहीं कि हमेशा ही मशीनें बिल्कुल सही चलेगी। कभी ऐसी परिस्थिति आ सकती है कि मशीन ब्लॉक में चली गई हो और मशीन वहाँ काम करना बंद कर दिया हो। अब इस कंडीशन में सहायक मंडल इंजीनियर का दायित्व होगा कि उनका पहला कि ब्लॉक ब्रेकडाउन की स्थिति में जो ब्लॉक हमने ले रखा है इंजीनियरिंग ब्लॉक मशीन काम करने के लिए, उसे टाइमली निकाला जा सके। क्योंकि लेकिन अगर किसी कारणवश मशीन को ठीक करना संभव नहीं हो पा रहा है लाइन ब्लॉक के दौरान में, तो उन्हें अन्य दूसरे विधियाँ या दूसरे एक्शन लेने पड़ेंगे ताकि जो भी ब्लॉक ऑपरेशन के कारण या ब्लॉक फेल होने के कारण, यानी जैसे ब्रेक डाउन हो गया तो ब्रेक डाउन के कारण जब मशीनें ब्लॉक से नहीं निकल पाएगी तो निश्चित है कि ब्लॉक फेल हो जाएगा। तो उस ब्लॉक ऑपरेशन में जो मिनिमम नुकसान हो सकता है उस संबंध में उन्हें कार्रवाई करनी चाहिए ताकि जितनी जल्दी हो सके उस ब्रेक डाउन वाली मशीनों को ब्लॉक सेक्शन से बाहर निकाला जा सके। इन सभी कामों को करने के साथ साथ उन्हें ट्रैक मशीन से अच्छे आउटपुट के लिए ट्रैक मशीन का समय समय पर इंस्पेक्शन कंडक्ट करना चाहिए। इसके लिए कई प्रकार के शेड्यूल दिए हुए हैं, चेकलिस्ट दिया हुआ है Indian railway track machine manual में। तो उन चेकलिस्ट के आधार पर और प्रिस्क्राइब्ड शेड्यूल के आधार पर ट्रैक मशीन का इंस्पेक्शन करना भी एक सहायक मंडल इंजीनियर का दायित्व होता है। तीसरा है उनकी ड्यूटी में प्लान एंड एस्टिमेट। निश्चित तौर पर एक सहायक मंडल इंजीनियर को अपने कार्य क्षेत्र में अगर कोई काम कराना है तो उस काम को कराने के लिए सहायक मंडल इंजीनियर उस संबंध में प्लान और एस्टिमेट तैयार करने के लिए रिस्पॉन्सिबल होंगे। उसके लिए उन्हें डिटेल प्रपोजल बनाना पड़ेगा, प्रपोजल के साथ उन्हें जस्टिफिकेशन भी लगाना पड़ेंगे और इन सभी चीज़ों को संयुक्त रूप से वर्क सैंक्शन कराने के लिए मंडल के पास उन्हें भेजना होगा। कुछ काम ऐसे भी हो सकते हैं जहाँ पर कि कुछ स्पेशल कंडीशन उस काम में जोड़े जाने चाहिए। ऐसी कंडीशन में सहायक मंडल इंजीनियर उन स्पेशल कंडीशन को प्रिपेयर करेगा और अगर जरूरत होता है तो वह जो साइट स्पेसिफिक हो सकता है या किसी वर्क स्पेसिफिक हो सकता है तो उसे उस प्लान में उसे ऐड करना पड़ेगा। ये यूनिक एस्पेक्ट होते हैं उस साइट के हिसाब से जिसके लिए स्पेशल कंडीशन जोड़े जाते हैं।
चौथा है execution, monitoring and bill preparation. ADNs is responsible for the execution and monitoring of works in accordance with the tender condition and the approved plan and schedule. सहायक मंडल इंजीनियर जो काम कराएगा, जो अप्रूव्ड प्लान और शेड्यूल बनाए गए हैं या टेंडर में जो कंडीशन दी गई है, उसी के आधार पर वर्क का एग्जीक्यूशन हो रहा है और उसी के अनुसार से कराया जाना चाहिए। इस चीज की जिम्मेदारी सहायक मंडल इंजीनियर को भी होती है। नेक्स्ट टॉपिक है efficient organisation. Every work should be efficiently organized and programmed for swift progress, emphasis on completing the work within the specified period. निश्चित तौर पर अगर वर्क ऑर्गेनाइज और प्रोग्राम वे में नहीं होगा तो उस समय पर पूरा नहीं हो पाएगा, इसलिए इफिशिएंट ऑर्गेनाइजेशन अपने काम को सही समय पर पूरा करने के लिए आवश्यक है। जब काम हो जाता है तो कॉन्ट्रैक्टर को बिल पेमेंट भी करना है, तो टाइमली मेजरमेंट और बिल प्रिपरेशन। तो ADEN की ये रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि काम समाप्त हो जाने के बाद या काम के दौरान में भी जब जब बिल बनाना होता है तो वर्क का टाइमली मेजरमेंट हो और मेजरमेंट करके उसका बिल प्रिपरेशन कराया जाए। साथ ही साथ इस संबंध में जो प्रेस्क्राइब टेस्ट दिए डिफाइन किए गए हैं उनको भी समय समय पर कंडक्ट किया जाए, जिससे कि क्वालिटी और क्वांटिटी दोनों ही रिक्वायर्ड स्टैंडर्ड के हिसाब से पूरी हो सके। और अगला टॉपिक है मेजरमेंट ऑफ बैलास्ट। सहायक मंडल इंजीनियर या तो गिट्टी को स्वयं मापे और मापन को दर्ज करे या मात्रा और गुणवत्ता की शत प्रतिशत जांच करे। यदि मापन railway में प्रचलित प्रणाली के अनुसार प्रभारी एसएससी रेलपथ या प्रभारी एसएससी कार्य के द्वारा तय किया गया हो। छठा है इंटर डिपार्टमेंट कोऑर्डिनेशन। आवश्यकता पड़ने पर सहायक मंडल इंजीनियर को अन्य विभाग के अधिकारियों के साथ समन्वय स्थापित करना चाहिए, जो कि कोऑर्डिनेशन जरूरत हो सकती है जब कोई स्पेसिफिक सिचुएशन आती है या स्पेसिफिक रिक्वायरमेंट आती है। सातवां है मॉनिटरिंग एवं स्क्रूटनी। किस चीज की? अधीनस्थ पदाधिकारियों के निरीक्षण, कार्य और अन्य रिकॉर्ड की निगरानी करना चाहिए। सहायक मंडल इंजीनियर को ट्रैक मैनेजमेंट सिस्टम के द्वारा प्रभारी एसएससी रेलपथ अथवा जेई अथवा एसएससी रेलपथ द्वारा किए गए कार्यों का निरीक्षण की जांच करनी चाहिए तथा जिन आइटम्स में अनुरक्षण की आवश्यकता हो उनका उचित समय में अनुपालन सुनिश्चित करना चाहिए। आठवीं ड्यूटी है यूएसएफडी का निरीक्षण और जांच करना। प्रत्येक महीने में कम से कम एक बार या जैसा उच्च अधिकारी द्वारा निर्देशित हो जेई अथवा एसएससी यूएसएफडी के कार्य की भी जांच करनी चाहिए।
नौवीं ड्यूटी है inspection of office and store. प्रत्येक प्रभारी एसएससी रेल पथ के कार्यालय तथा भंडार का वर्ष में कम से कम एक बार निरीक्षण अवश्य करें। भंडार की जांच करते समय वे विशेष तौर पर से उन अग्रदायी सामग्रियों तथा इसका वितरण, छोटी मशीनों का चालन व रखरखाव, इंजीनियरिंग संकेतकों, सुरक्षा उपस्कर तथा भंडार व कार्यालय में अन्य महत्वपूर्ण मदों पर ध्यान देंगे, जैसा कि यहाँ तीन आइटम के द्वारा आपको दर्शाया गया है। टेंथ है ए कंपनी हायर ऑफिसर। सहायक मंडल इंजीनियर को उच्च पदाधिकारियों द्वारा निरीक्षण में साथ जाते समय निम्नलिखित, जो कि नीचे में बोल्ड फॉन्ट में दिए गए हैं, इन सभी डॉक्यूमेंट को अपने साथ रखना चाहिए। जैसे पहला, अपडेटेड रिलेवेंट मैनुअल, यानी जो मैनुअल है, जो संबंधित मैनुअल है, वो बिल्कुल अपडेटेड पोजीशन में रहना चाहिए। टीएमएस में से इंफॉर्मेशन डंप को डाउनलोड करके रखा जाना चाहिए। इंस्पेक्शन रजिस्टर्स और अदर रिलेवेंट रिकॉर्ड्स हैं, वे भी अपने साथ रखे रहने चाहिए। संबंधित लिस्ट ऑफ सैंक्शन वर्क और उनके वर्तमान स्टेटस का रिपोर्ट रखा जाना चाहिए। हायर ऑफिशियल द्वारा पूर्व में जांच किए गए इंस्पेक्शन नोट और उनके कंप्लायंस रिपोर्ट भी साथ में होनी चाहिए और उस सेक्शन के या वहां का वर्किंग टाइम टेबल। इसके अलावा जो अन्य जरूरी प्लान और पेपर्स हैं जिस पर चर्चा की संभावना है, वो भी संदर्भ के लिए साथ में लिया जाना चाहिए। आइटम नंबर है 11, track recording responsibility. Track recording car, चाहे वो ओएमएस हो और या ऑसिलोग्राफ कार हो, उसके साथ किया जाना चाहिए और ध्यान योग्य जो स्थान है उनको नोट करना चाहिए और त्रुटियों को सुधार हेतु सुनिश्चित करना चाहिए। जैसा कि यहाँ पर तीन पॉइंट में लिखा हुआ है कि ADN is tasked with a company track recording या OMS oscillograph car runs. Second, take detailed note on spots requiring attention during these runs. And third, ensure prompt rectification of identified defects of the. बारहवां पॉइंट है कंट्रोल ओवर एक्सपेंडिचर। सहायक मंडल इंजीनियर सभी मामलों में यह सुनिश्चित करते हुए कि व्यय स्वीकृत आकलन की व्यवस्थाओं में आवंटित निधि के भीतर हैं, सहायक मंडल इंजीनियर सामग्री और औजारों के मांग पत्र को पास करने तथा नए और अनुरक्षण कार्यों में निष्पादन में समुचित सावधानी बरतेगा। जिसे कि दो पॉइंट में आपको दर्शाया गया है, ADN must exercise careful control over expenditure, especially in requisiting material and tools and executing new and maintenance work. And second, ensures that all expenditure align with the allotted budget or provision specific in the sanction estimate.
तेरहवां पॉइंट है ट्रेनिंग रिस्पॉन्सिबिलिटी। एएन को अपने स्टाफ की ट्रेनिंग के संबंध में क्या जिम्मेदारियाँ दी गई है। यहाँ पर वास्तव में ट्रेनिंग की रिस्पॉन्सिबिलिटी जो बताई जा रही है ये प्रोबेशनर्स के केस के लिए दी गई है। ADN is responsible for taking interest in and providing training to all probationers according to the specific program. जब भी कोई सहायक इंजीनियर ट्रेनिंग के दौरान यानी प्रोबेशन के दौरान किसी सहायक मंडल इंजीनियर के अंदर डिप्यूट किया जाता है तो उसे विलफुली इंटरेस्ट लेकर के उनकी ट्रेनिंग को उनको प्रोवाइड करना है। Additionally ADN should periodically review and examine the training notes prepared by the probationers. साथ ही साथ उनके जो प्रोबेशनर्स हैं जिन्होंने नोट्स बनाए हैं उनकी भी जाँच करनी चाहिए और जाँच करने में इंटरेस्ट भी दिखाना चाहिए। Number 14, material under trial monitoring. इसको हम तीन पॉइंट में डिफाइन कर पा रहे हैं। पहला, ADN is responsible for monitoring the performance of material under trial with their section, यानी कि किसी सेक्शन में कोई मटेरियल अंडर ट्रायल दिया गया है जो कि पहले से प्रचलित नियमों के अनुसार नहीं है, उन्हें ट्रायल के लिए स्पेशली लॉन्च किया गया है। ये ट्रायल हमेशा आरडीएसओ के द्वारा डिफाइन किए जाते हैं। तो इसके लिए जो जिम्मेदार व्यक्ति है इसको लॉन्च करने के लिए और उसके परफॉर्मेंस की मॉनिटरिंग के लिए वो सहायक मंडल इंजीनियर होता है। और दूसरा, ट्रायल स्कीम में जो भी रिपोर्ट आएगी, जो हमने मटेरियल अंडर ट्रायल हमने इंप्लीमेंट कर दिया, तो उससे जो डेटा आ रहा है वो डेटा हमें कलेक्ट करना है और इस कलेक्टेड डेटा को through division of through TMS यानी ट्रैक मॉनिटरिंग सिस्टम के द्वारा डिवीजन को सबमिट करना है। ठीक है, dealing with staff matter. Staff matter के डीलिंग को हमने निम्नलिखित पॉइंट में डिफाइन कर रखा है। जैसे पहला है discipline maintenance, record maintenance, prompt handling of appeals, timely selection and filling of post, training for the staff, supply of a staff essential. जैसा कि मुख्य टॉपिक अपने आप को प्रॉपरली डिफाइन कर रहे हैं कि सहायक मंडल इंजीनियर अपने कार्य क्षेत्र में डिसिप्लिन को मेंटेन करना है, सर्विस रिकॉर्ड जो स्टाफ उसके अंदर में है उनके सर्विस और लीव रिकॉर्ड को भी अप टू डेट रखना है, जो भी स्टाफ की तरफ से अपील्स आते हैं या रिप्रेजेंटेशन आते हैं जो स्टाफ के द्वारा किए जाते हैं उसका तत्काल और समय के अंदर में उनका जवाब देना है। जो पोस्ट वैकेंट रह गई है, जैसे कि मेट की रह गई है, कीमैन की रह गई है या अन्य दूसरे पोस्ट रह गई है, उनका टाइमली सिलेक्शन होना चाहिए। इसके संबंध में उन्हें नियमित कार्रवाई करनी चाहिए। इनके अलावा जितने भी सीनियर सेक्शन इंजीनियर हैं या उनके अंदर में और भी स्टाफ हैं जो ADEN के अंदर में काम करते हैं, उन्हें समय समय पर मेंटेनेंस प्रैक्टिस के संबंध में, सेफ्टी के संबंध में या ट्रैक प्रोटेक्शन के संबंध में या कार्ज प्रोटेक्शन के संबंध में, पर्सनल सेफ्टी के संबंध में अप्रोप्रिएट स्तर पर उनको ट्रेनिंग दिलवाने की व्यवस्था करनी चाहिए। Supply of staff essentials, timely supply of essentials such जैसे uniform, winter jacket, safety shoes, torch, ये सारी चीजें जो उनके कार्य में सहयोग दे सकती है, उनको कार्य को सुचारू रूप से कर सकती है, चाहे उनके पर्सनल सेफ्टी से संबंधित हो, इनके कार्य से संबंधित हो, वो निर्धारित जो क्राइटेरिया है उसके हिसाब से उन्हें सप्लाई किया जाना चाहिए। पॉइंट नंबर 16 है एक्शन इन इमरजेंसी। इमरजेंसी की स्थिति में सहायक मंडल इंजीनियर के क्या कर्तव्य हैं? अब सपोज करते हैं कि in the event of an accident, चाहे वो एक्सीडेंट हो या ब्रीच अफेक्टिंग ट्रेन ऑपरेशन हो, तो ADEN को तत्काल जो भी उनके पास क्विकेस्ट अवेलेबल मीन्स हो, साधन होगा, उन साधन से उन्हें पहुँचने का प्रयास करना है। जब वो साधन से पहुँचने का प्रयास कर रहे हैं, उसी दौरान में उन्हें ADEN को फोन करके या दूसरे अन्य माध्यम से वहाँ पर किन मटेरियल की रिक्वायरमेंट है, किन मैन पावर की रिक्वायरमेंट है, है, उसका असेसमेंट कर लेना है और उसके संबंध में नेसेसरी निर्देश जारी कर देने हैं ताकि वो समय पर वहाँ पहुँच सके। इसके अलावा अगर उन्हें ऐसा लगता है कि एक्सीडेंट रिलीफ इक्विपमेंट की जरूरत है तो उसके संबंध में भी ऑर्डर जारी कर सकते हैं। इसके अलावा अन्य कोई भी जो मेजर्स जो वो ले सकते हैं जिससे कि ट्रैफिक को जल्दी से जल्दी रीस्टोर किया जा सके, इन सब की जिम्मेदारी सहायक मंडल इंजीनियर की। अब आता है पॉइंट नंबर सत्रह, preparedness for the extreme weather. जैसा कि भारत में तीन मुख्य मौसम है, ठंडी, गर्मी और बरसात। तो इन ठंडी, गर्मी और बरसात के कारण हमारा ट्रैक निश्चित तौर पर प्रभावित होता है और बुरी तरह प्रभावित होता है। तो इनके संबंध में सहायक मंडल इंजीनियर का जो दायित्व दिया गया है वो क्या क्या है। पहला है एक्सट्रीम वेदर प्रिपेयर्डनेस। अगर पहला टॉपिक लेते हैं कि जब वेदर जब एक्सट्रीम पोजीशन में होती है उस समय के लिए हमको प्रिपेयर रहना है। तो ADEN जो भी, चाहे वो ठंडी का मौसम हो, गर्मी का मौसम हो या बरसात का मौसम हो, इसके संबंध में जो भी तैयारी करनी है वो सभी तैयारी करने के लिए ADEN रिस्पॉन्सिबल है, या ADEN को सुनिश्चित कर लेना चाहिए कि मानसून आने के पहले, गर्मी आने के पहले या ठंड आने के पहले जो भी एक्शन लेने के लिए जरूरत है, चाहे वो ट्रैक संबंधी हो या इंस्ट्रूमेंट संबंधी हो, वे सभी चीजों की तैयारी कर लेनी चाहिए। साथ ही साथ जो प्रिपरेटरी वर्क्स हैं that should be completed and precaution taken well before the onset of these weather condition. यानी कोई भी काम ऐसा जो है जिनका कि मौसम को, मौसम ज़्यादा प्रभावित कर सकता है, उनके संबंध में जो प्रिपरेटरी वर्क हैं और जो प्रिकॉशंस लेने हैं, वो सभी वेदर शुरू शुरू होने के पहले ही उनकी तैयारी कर लेनी है। दूसरा है डॉक्यूमेंटेशन एवं लिस्ट। सहायक मंडल इंजीनियर के पास railway अफेक्टिंग वर्क वर्क्स की एक ब्रीफ जानकारी होनी चाहिए और साथ ही साथ उनके सेक्शन में जो भी वल्नरेबल लोकेशंस हैं, जहाँ पर स्टेशनरी वॉचमैन को पोस्टेड किया जा सकता है, उन सब की भी लिस्ट को तैयार करके रखा जाना चाहिए। थर्ड है equipment and training. Ensure the ability of required equipment for the extreme weather condition, चाहे वो बरसात के लिए ज़रूरी इक्विपमेंट हो, गर्मी के लिए हो या ठंडी के लिए हो, उनसे उन मौसम के लिए जो भी ज़रूरी इक्विपमेंट है वो उसकी एबिलिटी को उनको सुनिश्चित कर लेना चाहिए और साथ ही साथ प्रॉपर ट्रेनिंग और काउंसलिंग की जानी चाहिए, क्योंकि ठंडी के समय पेट्रोलिंग करनी पड़ती है, गर्मी के समय पेट्रोलिंग करनी पड़ती है और बरसात के समय भी पेट्रोलिंग लगानी पड़ती है। तो इन सभी पेट्रोलमैन को उनके मौसम के आधार पर जो भी पेट्रोलिंग करानी है उनके संबंध में उन्हें प्रॉपर ट्रेनिंग करनी है और किन बातों का विशेष ध्यान रखना है इसके संबंध में भी काउंसलिंग करना है। नेक्स्ट आता है पेट्रोलिंग कंप्लायंसेज। पेट्रोलिंग इंस्ट्रक्शंस जो पेट्रोलिंग चार्ट में दिए गए हैं, जो पेट्रोलिंग चार्ट में जो जिस ढंग से पेट्रोलिंग करनी है, तो एएनएन को यह सुनिश्चित करना चाहिए कि जो पेट्रोलिंग की जा रही है वो थ्रू द इंस्ट्रक्शन यानी कि on the basis of the instruction की जा रही है और जो पेट्रोल चार्ट में जो बनाया गया चार्ट बनाया गया है कि चार्ट में कब किसे जाना है, कि, कितने वक्त पर जाना है, कहाँ पर रुकना है और कौन-कौन सी कार्रवाई करनी है, इन सभी चीजों को वो पेट्रोलमैन सुनिश्चित कर रहा है अथवा नहीं, इस चीज को इंश्योर करना चाहिए। और इसके लिए रेगुलर मॉनिटरिंग और सुपरविजन आवश्यक है ताकि जो भी एस्टेब्लिश गाइडलाइन है उसको भी पूरा किया जा सके। आता है पॉइंट नंबर अठारह, ऑनगोइंग वर्क्स का इंस्पेक्शन। सहायक मंडल इंजीनियर के सेक्शन में जितने भी काम चल रहे हों उन सभी का टाइमली इंस्पेक्शन जरूरी है, चाहे वो इंस्पेक्शन कंस्ट्रक्शन ऑर्गेनाइजेशन के द्वारा ही क्यों न किए जा रहे हों या किसी ऑथराइज एजेंसी के द्वारा ही क्यों न किए जा रहे हों। ये इंस्पेक्शंस वे अपने फुट प्लेट इंस्पेक्शन के दौरान कर सकते हैं, ट्रॉली इंस्पेक्शन के दौरान कर सकते हैं और इस इंस्पेक्शन के दौरान में वो काम की क्वालिटी और रनिंग ट्रेनों के सेफ्टी का विशेष ध्यान रखेंगे कि यहाँ जाँच करेंगे कि जो ये काम चल रहा है उनमें रनिंग ट्रेनों के सेफ्टी के संबंध में क्या-क्या प्रिकॉशंस लिए गए हैं और क्वालिटी ऑफ वर्क्स वो अचीव हो पा रहा है अथवा नहीं। अब आता है 19 number point, pre monsoon joint inspection. जब भी मानसून आता है तो मानसून आने के पहले रेल अथॉरिटी स्टेट अथॉरिटी के साथ मिल करके एक ज्वाइंट इंस्पेक्शन करती है। जैसा कि इस टॉपिक में आपको नीचे लिखा हुआ है कि conduct a joint inspection of railway affecting work.
and railway affecting tanks just before the monsoon season in collaboration with the concerned state authority. अब इनकी आखिरी ड्यूटी जो कि बीसवा है कि जब भी कोई सहायक मंडल इंजीनियर का ट्रांसफ़र एक जगह से दूसरी जगह होता है तो ट्रांसफ़र के समय जाते वक्त में उन्हें किन बातों का ध्यान रखना चाहिए। तो इस संबंध में Indian railways code for the engineering department में पैरा 143 से एक के बीच में इस संबंध में निर्देश जारी किए गए हैं कि जब भी कोई सहायक मंडल इंजीनियर अपना चार्ज किसी दूसरे सहायक मंडल इंजीनियर को सौंपता है, यानी आने वाले सहायक मंडल इंजीनियर को सौंपता है, तो उस संबंध में ट्रांसफ़र ऑफ़ चार्ज के समय में उन्हें किन किन बातों की जानकारियाँ आने वाले इनकम्बेंट को दी जा दी जाती है, वो सभी पैरा 143 से एक के बीच में दी गई है। और इस 100 पैरा 143 और एक में जो दिए गए निर्देश हैं उनका समुचित पालन किया जाना चाहिए।
अच्छा तो विदा दोस्तों, thank you for watching this video. अगले वीडियो में फिर से मिलेंगे हम एक नए लेक्चर के साथ में, और नया लेक्चर होगा इंस्पेक्शन शेड्यूल ऑफ ADEN. अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो आप इसे लाइक करें, सब्सक्राइब करें और दोस्तों में शेयर करें, और इसमें जो भी कोई आपके सजेशन हो वे कमेंट बॉक्स में अवश्य लिखें। Thank you again for watching this video. Thanks.